आज हम productivity के उपर बहुत ही गजब की बुक को summarize करने वाले हैं इस बुक का नाम है Do It Today जिसे Darius Farox ने लिखा है इस बुक में आप सीखेंगे कि हम चीजों को क्यों टालते हैं और हम इसे कैसे दूर कर सकते हैं स्टेस में जाए बिना अपनी productivity को कैसे बढ़ाएं और अपने जीवन में ज़्यादा meaningful चीज़े कैसे पाएं ताकि आप इसे और ज़्यादा enjoy कर सके इसमें आप ये भी सीखने वाले हैं कि procrastination को कैसे बीट किया जाएं अन productive लोगों की क्या आदते होती हैं अपना focus कैसे बढ़ाएं कौन सी चीज़ें आपको ज़्यादा productive बनाती हैं और आप एक साल में 100 किताबे कैसे पढ़ सकते हैं इस book को समझने के लिए हमने इसे 9 parts में I think मैंने खुद ने काफी दिनों के बाद एक ऐसी book को बढ़ा जिसमें productivity से related सभी बाते बताई गई हैं और मुझे यकीन है कि अगर कोई भी इस किताब को अच्छे से समझता है तो वो अपनी productivity कई गुना बढ़ा लेगा शायद यही कारण है कि इस वीडियो को हम जादा छो subscribe भी करतें तो चले फिर शुरू करते हैं जब author focus नहीं कर पाते तो वो क्या करते हैं क्या आप अपने कामों को खत्म करने में struggle करते हैं क्या आप हमेशा notification या हसी मजाग से distract हो जाते हैं अगर ऐसा है तो आप और author बिल्कुल एक जैसे हैं क्योंकि काम पर एक चीज पर focus करना सबसे मुश्किल चीज है हमेशा कुछ नकुछ आपको interrupt करता है जैसे कि कोई एक इनसान एक call एक meeting या कोई news हाँ आप उन चीजों को blame कर सकते हैं लेकिन ये सही नहीं है आपको पता है कि वो चीज़े आपके permission के बिना आपको disturb नहीं कर सकती हैं इसका मतलब हर बार जब आप focus नहीं होते हैं तो आप किसी और को या किसी चीज को अपने दिमाग में जाने की permission दे रहे हैं इस तरीके से author interaction को देखते हैं तो आप focus को improve करने के लिए क्या कर सकते हैं यहाँ पर दो चीज़े हैं जो author हमेशा करते हैं जब उन्हें लगता है कि वो जरूरी कामों पर focus नही expose होते हैं जिसमें से हम कुछ को adopt करते हैं और अपना बना लेते हैं एक्जांपल के लिए काफी सारे लोगों ने author को कहा कि उन्हें YouTube वीडियो बनानी चाहिए author भी अपने दोस्तों को अपने team member को advice देते हैं कि कैसे वो लोग अपनी life, career और business को improve कर सकते हैं यह चीज हम सब करते हैं और इसमें कोई बरी बात नहीं है यह तब ही problem बनती है जब आप लोगों से मिलने वाले input को filter नहीं करते हैं जब author को लोगों ने कहा कि उन्हें YouTube वीडियो बनानी चाहिए तो उन्होंने अपने मन में सोचा कि मुझे वीडियो बनानी चाहिए उन्होंने इस पर काम बनाने पर focus नहीं कर पा रहे थे और ये exactly वही चीज थी जो वो करना चाहते थे इसकी वजह से उनके focus और उनके काम दोनोंने सफर किया फिर उन्होंने अपने आपसे सवाल पूछा कौन सी चीज मुझे हटानी चाहिए जिससे मेरी life simple हो जाए और focus करना असान हो जाए इस case म उन्होंने YouTube पर focus करना बंद कर दिया, Elimination एक key strategy है जो कि author अपनी जिन्दगी के काफी सारे aspect में use करते हैं, हम इतने सालों में इतनी जादा अंचाहिज चीजों को जमा कर लेते हैं कि हमारा दिमाग ideas और project से भर जाता है और इन्हे consistently हटाना जरूरी है, अगर आपको focus करने मे दिक्कत होती है, तो इस strategy को try करें, अपनी जिन्दगी को इतना simple बना ले कि आप के लिए जीना बहुत आसान हो जाए, दूसरी चीज जो author करते हैं वो है, पहले की success के बारे में सोचना, past success और happiness के बारे में सोचना, हमारे इंदर serotonin के production को बढ़ाता है, serotonin एक chemical nerve है, जो कि हमारे cells produce करती है, serotonin depression को कम करने, mood को stabilize करने, sleep को control करने और anxiety को regulate करने में मदद करता है, serotonin हमारी general well-being में बहुत बड़ा role play करता है, वो delayed gratification को भी regulate करता है, इसलिए serotonin हमारे focus के लिए matter करता है, जब आपकी serotonin activity कम होती है, तो उसकी वजह से long term में lack of focus हो सकता है, जब आप focus कोते हैं, तो एक बड़ा chance है, कि आपकी serotonin activity कम है, इसलिए आप short term pleasures, जैसे बाहर जाना, drink करना, pond देखना, shopping करना, या TV देखने में indulge हो रहे हैं, अपने focus को improve करने के लिए, अपनी serotonin activity को boost करें, research से पता चलता है, कि ये exercise से भी हो सकता है, लेकिन एक और simple mind exercise भी ये कर सक मेट्टी वो चीज है, जो आपको चाहिए, science के according, procrastination को कैसे हटाएं, procrastination modern civilization की शुरुआत से है, historical figure जैसे, Leonardo da Vinci, Pablo Picasso, Benjamin Franklin, इन जैसे लोगों ने कहा है, कि procrastination result का दुश्मन है, procrastination के बारे में funny चीज ये है, कि हम सब को पता है, कि वो harmful है, कौन procrastinate करना चाहता है, कोई भी नहीं, procrastination author की जिन्दगी की story थी, हर semester के शुरुआत में, वो सबसे cool रहते थे, enjoy करते थे, relax करते थे, बाहर party करने जाते थे, लेकिन exam से एक हफते पहले, वो अपने आपको कहते थे, भाई तुमने पहले पढ़ना शुरू क्यों नहीं किया, और फिर वो सूचते थे, कि semester के प्रकास्टिनेटर में common है, वो है कि प्रकास्टिनेशन का एक prize है, American Psychological Society में एक study पबिश की गई, और उसमें प्रकास्टिनेशन की cost लिखी थी, जो की था depression, irrational beliefs, low self-esteem, गुसा और stress, प्रकास्टिनेशन को इनुसेंट behavior नहीं है, बलकि वो sign है, poor self-regulation का, researcher प्रकास्टिनेशन को, alcohol और drug abuse से भी compare करते हैं, self-regulation, self-control और willpower वो चीज़े हैं, जिने हम overestimate करते हैं, तो willpower या self-discipline पर depend करने से अच्छा होगा, कि हम काम करने का एक system बना ले, काफी सारे लोगों को routine और system अच्छा नहीं लगता, क्योंकि वो लोग freedom चाते हैं, लेकिन freedom आपकी दुश्मन है, fact यह है, कि अगर आप चीज़ों को पूरा करना चाते हैं, तो आपको rules की जरुत पड़ेगी, यहाँ पर कुछ चीज़े हैं, जो की effective proof ही है, self-imposed deadlines, accountability system, intervals में काम करना, हर रोज 30 मिनिट exercise करना, एक healthy diet, distraction को eliminate करना, और सबसे ज़रूरी, internal motivation, अगर आप सही productivity tactics को combine करेंगे, तो आपको एक productivity system मिलेगा, deadline urgency बनाती है, accountability, responsibility बनाती है, internal में काम करना, आपका focus improve करता है, exercise और healthy diet, आपको और ज़्यादे एनरजी देगी, और distraction को हटाना, temperature को दूर करेगा, लेकिन कोई भी system आपकी तब तक मदद नहीं कर सकता, जब तक आप internally motivated ना हो, लोग इसे over complicated करते हैं लेकिन ये science है, कोई rocket science नहीं, unproductive लोगों की आदते, जने आप copy नहीं करना चाते हैं, unproductive लोगों की कुछ habits होती हैं, अगर आपके अंदर इन मेंसे कुछ habits हैं, तो चिंता ना करें, हम सब कभी-कभी unproductive हो जाते हैं, लेकिन अगर आपके अंदर 4 से जादा हैं, तो ये ब बालेते हैं, कि हम देखी नहीं पातें, कि ये कितनी self-absorbed thinking है, ये बस मेरे, मेरे, और मेरे बारी में ही है, ये सारे examples, author की जिंदगी से ही हैं, वो क्या होगा game के king थे, लेकिन यहाँ पर एक चीज है, आप इस second नहीं मरने वाले, तो आपने आप से उपर उठें, चिंता ल बिना किसी reason के stats को check करते थे, तब उन्होंने सोचा, checking का outcome क्या है, जवाब है कुछ भी नहीं, आप बस information को consume करते हैं, author अपनी checking को कम करना चाते थे, इसलिए उन्होंने सारे news और social media apps को अपने phone से delete कर दिया, checking एक habit है, जिससे आप पूरी तरह से नहीं हटा सकते, सिर्फ एक ये दो check करने वाली चीज़ों को ही रखे, जो आपको अच्छी लगती हैं, बाकि सब को हटा दे, आप किसी चीज़ पर miss नहीं कर रही हैं, life से भागना, दो साल पहले जब भी author जिन्दगी से परिशान हो जाते थे, तो वो इस तरीके की बाते करते थे, मुझे drink चाहिए, या मुझे छुटी पर जाना चाहिए, और जब उन्होंने काम पर या अपनी relationship में जादा दिक्कत होती थी, तो वो इस तरीके से दिखावा करते थे, कि वो है ही नहीं, क्या उन्होंने इन issues को solve किया, जवाब है नहीं, वो बस इन से भागने का try करते थे, प्राबलम से दू योगों को नीचा नहीं दिखाना चाते, शायद आप ना शब्द से uncomfortable है, ये सच में matter नहीं करता, matter करता है, कि अगर आप हमेशा हां बोलते रहेंगे, तो आप किसी और की जिन्दगी जी रहे हैं, इसके बारे में सूचे, अंदर ये अंदर हम तब को पता है, कि ये सच है, अगर आप हां बोलते रहेंगे, तो आप अपने time को भी control नहीं कर रहे हैं, अगर आप अपनी जिन्दगी का पूरा control लेना चाते हैं, तो लाखों चीजों को ना बोले, और बहुत जादा matter करने वाली चीजों को हां बोले, चीजों को ना लिखना, क्या आप इतने smart हैं, कि आप अपनी brain power को उन चीजों के लिए use कर सकते हैं, जो कि बहुत जरूरी है, जैसे problem को solve करना, इससे आप उन चीजों पर ध्यान दे पाएंगे, जो कि आपके लिए काम की हैं, और आपकी life में मदद करती हैं, अगर आप journaling करते हैं, तो ये और भी अच्छी बात है, अपनी personal education को ignore करना, कौन है जो एक चीज सीखता है, और हमेशा के लिए रुख जाता है, ऑथर हमेशा सोचते थे, कि जब आप college से pass out होते हैं, तो सीखना खत्म हो जाता है, लेकिन बाद नूने सच का पता चला, कि जब आप सीखना बंद कर देते हैं, तो जिंदगी बंद हो जाती है, अपने उपर invest करें, नई चीजे सीखें, किताबे पढ़ें, courses करें, वीडियोस देखें, चाहे उसे घर से करें या कहीं जाकर, लेकिन करें, ऐसा करने से आप और जादा productive हो जाएंगे, और life के लिए excited भी रहेंगे, rules से नफरत करना, जादा तर लोगों को rules से नफरत है जब हम छोटे होते हैं, यह तब से शुरू होता है, मुझे उसे क्यों करना है, लेकिन जब हम बड़े होते हैं, तब हम rules follow नहीं करते, author का मानना था की rules dumb है, author अपने आपको इस बात पर पागल कहते है, rules असल में जिन्दगी की best चीज है, जब productivity की बात आती है, तो पहला rule ह जब है rules होना, अगर आप rules के बिना रहना चाते हैं, तो आपकी मर्जी, लेकिन life को इस fight love नहीं है, rules असल में हम इस problems को solve करने में मदद करते हैं, कैसे बहतर तरीके से focus करें, अपना attention manage करें, अपना time नहीं, आप एक दिन में कितने minutes के लिए बिना disturb हुए काम कर सकते हैं, 10 minutes, 20 minutes, या शायद 50 minutes, अगर आपको लगता है कि ये कम है, तो बस अपनी जिन्दगी को examine करें, हम में से जादा तर लोग 10 minutes से जादा undisturbed नहीं रह सकते, हम इतने जादा connected हैं, कि अपने उपर और अपने काम पर focus करने के लिए time निकाला impossible हो जाता है, हम में से कुछ लोगों को ह एक part है, उसका आपके smartphone, YouTube, Instagram या Tinder से कोई लेना देना नहीं है, ये एक human nature है, हमें busy रहना अच्छा लगता है, सोकरट जो कि western philosophy के founder में से एक हैं, उन्होंने 24 सो साल पहले ही हमें इस बारे में one कर दिया था, busyness कोई अच्छी चीज नहीं है, क्योंकि busyness और distraction साथ साथ चलते है distraction हर जगा है, तो आपको अपने attention को manage करने में better होना होगा, ना कि अपने time को manage करने में, क्योंकि यही सबसे बड़ी गलती है, जो लोग करते हैं, हम गलती से ये believe करते हैं, कि हम अपने time को manage कर सकते हैं, लेकिन time को manage नहीं किया जा सकता है, जो चीज आप control करते हैं, वो है तक लेकर जा सकती है तो अपने इटेंशन को मैनेज करना शुरू करें ना कि अपने टाइम को इसके साथ साथ आप अपने इटेंशन को मैनेज करने के लिए मेक टाइम बुक को कुको एफेम पर भी सुन सकते हैं जिसमें आप सीखेंगे कि उन चीजों पर कैसे फोकस करें जो आप के लिए सबसे जादा मैटर करती हैं आप भी कुको एफेम को डाउनलोड करके बहुत से कोर्सिस, हजार ओडियो बुक्स और बुक्स अम्रीज को भी सुन सकते हैं इसके लिए आपको एक जगे बैटने की ज़रुत नहीं है वाक करते हुए, ट्रावल करते वक्त, खाना खाते हुए भी आप इसे सुन सकते हैं अभी एनुवल मेंबर्शिप के साथ चल रहा है 50% डिसकाउंट मतलब 399 रुपे की जगा, सिर्फ 1099 रुपे इसके लिए जल्दी से आरवी से 50 कुपन कोड यूज करें क्योंकि ये सिर्फ पहले 200 यूजर्स को ही मिल पाता है इसका लिंक भी डिस्ट्रेशन में डाल दिया गया है छुट्टी ले, ये आपकी परड़क्टिवटी को बढ़ाता है और स्ट्रेस को कम करता है जब आपके फोन की बैटरी कम हो जाते है तो आप अपने फोन को रिचार्ज करते हैं लेकिन कभी-कभी आप अपने सबसे precious possession यानि कि अपनी बाड़ी को रिचार्ज करना भूल जाते हैं सुबह उटना और इस दुनिया में जीना काफी मुश्किल काम है तो हम एक vacation ना लेकर इससे और जादा मुश्किल क्यों बनाते हैं आप अपने बैटरी को रिचार्ज करना जिससे कि आप मैनस से काम कर सके scientific research दिखाती है कि एक vacation, stress और burnout को कम करता है ये vacation लेने का एक अच्छा reason है लेकिन जैसा कि आपको पता है कि author productivity में बहुत जादा interested रहते हैं तो वो vacation के case में अपने आप से पूचते हैं कि क्या मैं वापस आकर जादा चीजे कर पाऊंगा और इसका जवाब है हाँ यानि कि एक तीन से चार दिन का vacation लेकर आप stress और burnout को भी दूर कर पाएंगे और उसके साथ वापस आने के बाद और जादा productive हो पाएंगे या आपके पैसे और टाइम का अच्छा ROI है बिना बात की browsing को बंद करना हम सबके कुछ ऐसे दिन होते हैं जिसमें हम unproductive feel करते हैं या हमारे पास कुछ करने की energy नहीं होती जब आपको लगता है कि आप productive नहीं है तो chances हैं कि interruption और multi-tasking आपको train करती हैं जब आप multiple चीजों को एक साथ करते हैं जैसे email भेजना, दोज से बात करना और facebook चेक करना तो आप contact switching में engage होते हैं University of California में एक research की गई और उसमें ही पता चला कि एक interruption के बाद original task पर वापस आने में average 25 minute लगते हैं क्योंकि आप एक से ज़ादा बार interrupt होते हैं तो ये बहुत जल्दी add up होता है और आपको लगता है कि आपने पूरा दिन कुछ नहीं किया Clifford Ness, जो कि Stanford University के एक sociologist है, उन्होंने हम अपने आपको control नहीं कर सकते जब भी notification आती है तो हमें अपने आपसे पूछना चाहिए कि क्या मुझे इस चीज को या इस इनसान को अपना attention देना है हर बार जब notification हमारी screen पर pop up होती है तो हमें एक रश मिलता है जो कि dopamine release करता है dopamine हमारे दिमाग के pleasure system को control करता है और हमें joy feel कराता है ये joyous feeling addictive होती है और हम उन कामों को करने लगते हैं जिससे dopamine stimulate होता है drugs और notification के बारे में सोच सकते हैं ये वो behaviors हैं जिससे हमें dopamine मिलता है dopamine एक rush बनाता है लेकिन वो आपको exhaust भी करता है इसलिए productive ना होने के बावजूद भी दिन के end में ठका हुआ feel करते हैं ये खतरनाग process है और हमें इस pattern को रोकना होगा productive होने का simple मतलब है अपने दिन का control लेना आपकी productivity को जो चीज सबसे ज़ादा नुकसान पहुचाती है वो है browsing वो इसे पूरा मार देती है जब भी हम browse कर रहे होते हैं तो हमें time का पता नहीं चलता आपने कुछ लोगों को कहते हुए सुना होगा क्या मैंने 2 गंटे से कुछ नहीं किया इसलिए author अपने attention और time का control लेने के लिए कहते हैं point ये है कि कुछ ऐसा करे जो कि आपके time की worth है अपनी time के बारे में conscious रहें और उसे इस तरीके से करें जिससे आपकी life की quality improve होती है 20 चीजे जो आपको पहले से कही ज़्यादा productive बना देंगी अगर आपके पास सही mindset नहीं है तो productivity tools, apps या hacks काम नहीं करतें क्योंकि productivity एक जीने का तरीका है productivity का मतलब है maximum output अचीव करना काम पूरा करना और time waste ना करना यहाँ पर author 20 चीजे शेर करते हैं जो उन्होंने पिछले 3 सालों में की जिससे वो बहुत ज़ादा productive हो गए हमेशा चेज से cut करे जिन्दगी में सारी चीजे हैं कहीं crap है और कहीं वो चीजे भी हैं जो matter करती है चिट शैट, छोटी वाचीट, डेले करना यह सब useless है अगर आप काम को पूरा करना चाते हैं तो directly action में घुसे अपने सारे thoughts और ideas को record करे computers के जैसे हमारे पास random access memory यानि की RAM है आपकी RAM relevant short term information को store करती है लेकिन आपकी RAM capacity limited है जब वो भर जाती है तो वो नई information के लिए जगया बनाने के लिए पूरी information को automatically delete कर देती है आपको अपने thoughts को लिखना चाहिए जिससे कि आप अपने RAM को unload कर सके इससे आपको जादा brain power मिलेगी अगर आप उन लिखे हुए thoughts को कभी नहीं देखने वाले हैं तब भी उने लिखे क्योंकि इससे आपको काफी मदद मिलेगी ना बोले जब काम की बात आती है तो अथरुन सारी चीजों को ना बोलते हैं जो कि उनके goals और values को support नहीं करते क्योंकि हम एक abundant world में रहते हैं जहां पर सब कुछ काफी जादा amount में है हर 30-45 minute में एक 5 minute का break ले break में आप अपनी back को stretch कर सकते हैं थोड़ा सचल सकते हैं पानी पीज सकते हैं लेकिन सबसे जरूरी आप अपने काम से अपना ध्यान हटा सकते हैं जो भी आपको distract करता है उसे eliminate करे विल पावर ओवर रेटिड है अगर कोई चीज आपको distract करती है तो उसे eliminate करे ऑथर के एक दोस्त को news का addiction था ऑथर ने उन्हें सज़ेस किया कि TV देखना बंद करे अपनी news app डिलीट करे और अपने laptop पर new sites को block कर दे दो हफते बाद उन्हें ने author से कहा कि आप वो एक नया business start कर रही है ये ना सोचे कि आप distraction से immune है उन्हें remove करे clutter को दूर रखे एक cluttered जिंदगी का मतलब है cluttered दिमाग और एक cluttered दिमाग के साथ आप काम पूरा नहीं कर सकते author एक simple environment में काम करने को कहते हैं एक desk, एक laptop और एक notebook इसे simple रखे आपको ज़्यादा दिखावी की ज़रुद नहीं है एक चीज़ पर focus करे अगर आपके पास recurring task है तो जितना हो सके same चीज़ को एक ही दिन करे author दो से तीन blog post को एक दिन में लिखते हैं और हफते के बाके दिन वो अपने दूसरे businesses और projects पर काम करते हैं उनके लिखने वाले दिनों में वो phone को बंद कर देते हैं और सिर्फ लिखते हैं बहुत ज़्यादा information consume ना करें आपको productivity के उपर 100 वीडियोज नहीं देखनी है अगर आपको useful information मिले तो उसे try करें जादा सर्च ना करें जादा हमिशा अच्छा नहीं होता routines बनाएं decision आपके दिमाग को fatigue देते हैं और routines decision को eliminate करते हैं जिसका ultimately मतब है जादा brain power routines efficient हैं multitask ना करें जैसे के पहले discuss किया गया है कि एक interruption से original task पर वापस आने में average 25 minute लगते हैं ये useful time का wastage है email को दिन में सिर्फ दो बार चेक करें हर बार जब आप अपनी email को चेक करते हैं तो आपको dopamine का एक rush मिलता है email चेक करना अच्छा feel कराता है और हम में से जादा तर लोग इसके एडिक्ट हो जाते हैं dopamine एक rush बनाता है लेकिन ये आपको exhaust भी करता है इसलिए आप दिन के खत्म होने पर tired feel करते हैं भले ही आपने पुरा दिन कुछ भी productive ना किया हो इसको कम करने के लिए notification को off कर दे और अपने email को set time पर सिर्फ दो बारी चेक करें दिन के पहले घंटे में कोई smartphone नहीं एक smartphone का primary function है आपको interrupt करना लेकिन दूसरे logo या app से आपको आपके दिन के पहले घंटे में interrupt ना करने दे पहले घंटे को अपने दिन के बारे में सोचने book पढ़ने और breakfast को enjoy करने के लिए use करें अगले दिन को plan करें हर रात bed पर जाने से पहले author अपने अगले दिन की priority set करने के लिए 5 minute लेते हैं इससे जब वो अगले दिन उठते हैं तो वो और जादा focus feel करते हैं उन्हें लगता है कि अगर वो इस काम को नहीं करेंगे तो वो अपना time based करेंगे thinking को कम से कम रखें जब लोग कहते हैं मैं सोच रहा हूँ तो उनका सोचने का मतलब चिंता करना होता है जादा ना सोचे बस करें और देखें क्या होता है अगर जो हो रहा है वो आपको अच्छा लगता है तो continue करें वरना ना करें exercise करें जिंदगी में कुछ चीजे सबसे ज़्यादा ज़रूरी है खाना, पानी, रहनी की जगा relationships और exercise इन चीजों के बिना आप properly function नहीं कर पाएंगे scientific research show करती है कि regular exercise आपको खुश, smart और ज़्यादा energetic बना सकती है थोड़ा सा हसे हसने से stress कम होता है और अगर आप अपनी productivity को उपर रखना चाते हैं तो आपको stress नहीं चाहिए तो जितना हो सके अपने मूँ के corners को उपर रखे मतलब हसते रहे meetings में ना जाएं ये उन लोगों के लिए मुश्किल है जो कि companies के लिए काम करते हैं कुछ companies के पास meeting culture होता है लोग बस important देखने के लिए meeting organize करते हैं और असली काम को procrastinate करते हैं क्या ये सच में ज़रूरी है अपने आप से जितना हो सके ये सवाल पूछे आपको पता चलेगा कि जादा तर समय आपका जवाब ना है तो जो चीज़े ज़रूरी नहीं है उनको क्यों करना है अगर आपका शिते दिन है तो reset press करें कोई आपसे नाराज हो गया है या आपके साथ कुछ बुरा हुआ है ये सब के साथ होता है इसके बारे में ज़ादा ना सोचें अकेले कुछ वक्त बिताएं meditate करें music सुनें या walk के लिए जाएं track पर आने की कोशिश करें और अपने दिन को waste ना होने दें काम करें हाँ, काम के बारे में बात करना काम करने से असान है हर को इसे कर सकता है लेकिन आप सब की तरह नहीं है आप एक productivity beast है तो एक productivity beast की तरह ही act करें अगर आप जादा productive बनना चाते हैं तो research से पता चलता है कि आपको एक break की जरूत है author ने productivity के ओपर दरजन भर book पड़ी है और time management के ओपर अनगिनत articles पड़े हैं और अपनी productivity को boost करने के लिए अलग-लग methods को test किया है idea simple है उन्हें same time में जादा काम करना है वो shortcut या hacks नहीं ढून रहे हैं उन्हें काम करना अच्छा लगता है लेकिन एक बात जो उन्हें अच्छी नहीं लगती है वो है उन्चीजों पर time बरबाद करना जो की काम कर नहीं है कभी-कभी वो YouTube देखना शुरू करते हैं और बस दो घंटे चले गए और फिर वो YouTube से frustrated हो जाते हैं लेकिन ये कोई sense नहीं बनती ये बिल्कुल ऐसा है कि आपने कल रात ड्रिंक पी थी और आप उस पर आज गुसा कर रहे हैं प्राल्लम ड्रिंक की नहीं है बलकि आप की है आप एक ड्रिंक करने के बाद रख सकते थे आप एक वीडियो देखने के बाद YouTube बंद कर सकते थे और ने उस frustration को eliminate करने का एक तरीका ढूंडा जिससे की काम करने में मज़ा आता है और काम में कम चिंता होती है solution simple है हर 30 मिनट के बाद 5 मिनट का break ले इसे Pomodoro टेकनीक भी कहते हैं ये method काम इसलिए करता है क्योंकि ये evolutionary biology पर dependent है हमारा brain एक काम पर ज़्यादा time के लिए focus नहीं कर सकता हमारा दिमाग हमारे survival को पक्खा करने के लिए बना है इसलिए वो हमेशा alert state में रहता है इसलिए एक चीज़ पर लंबे time के लिए focus करना आपके दिमाग के लिए मुश्किल है University of Illinois की research शो करती है कि काम को deactivate और reactivate करना हमें focus रखता है जब आप बड़े काम को पूरा कर रहे हूं जैसे exam के लिए पढ़ना, presentations बनाना या reports लिखना तो छोटे और planned breaks लेना best method है जब आप break लेते हैं तो आपको re-evaluate करने के लिए कुछ seconds मिल जाते हैं कभी-कभी आपको ये भी पता चल सकता है कि आपको quality को बढ़ाने के लिए अपने काम को और्जस करना होगा दूसरी तरफ, अगर आप एक task पर बिना break लिए काम कर रहे हैं तो आप जल्दी से focus खो देंगे और काम की quality को maintain नहीं कर पाएंगे इसलिए 5 मिनिट वाला break 30 मिनिट काम करना जितना ही important है अपने breaks को seriously लें उन्हें एक reward की तरह देखें अपने breaks का इस्तमाल थोड़ा चलने के लिए कुछ stretches करने के लिए या कुछ ऐसा करे जो आपको relax करता हो जो आपने काम किया है उसके लिए खुश हो अगर आप इस method को try करना चाते हैं तो यहाँ पर कुछ चीज़े हैं जो कि आपके वंदद कर सकते हैं 30 मिनिट का interval set करने के लिए आपका use करे उस 30 मिनिट के interval में सिर्व एक ही काम assign करे अपने breaks को skip ना करे breaks लेते समय अपने email को check ना करे चार intervals के बाद 15 मिनिट का break ले जब आप 30 मिनिट के stretch में हो तो false emergencies या interruption को accept ना करे हर रोज का daily goals set करे एक साल में 100 किताबे कैसे पढ़े अब हम इस summary के आखरी chapter पर आ गए है जो कि बताता है कि एक साल में 100 books को कैसे पढ़े सारे success से लोग books को read करते हैं अगर आप एक महान इंसान की biography को पढ़े तो आपको पता चलेगा कि वो लोग भी books पढ़ते थे तो ज़ादा read करने के लिए author 5 lessons को share करते हैं bulk में buy करे अगर आप ज़ादा पढ़ना चाते हैं तो आपको ज़ादा books खरीदनी होगी कुछ लोग इसे नहीं समझते हैं वो 5000 रुपे नई जूते खरीदने में खर्च करतेंगे लेकिन Amazon से 20 books नहीं खरीदेंगे idea simple है अगर आपके घर में ज़ादा books होंगी तो आपके पास ज़ादा choices होंगी और ये आपके मदद करेगा ऐसा इसलिए है क्योंकि जो भी books आप पढ़ते हैं वो advance में plan नहीं होती आप एक book को खत्म करते हैं आप inventory देखते हैं और decide करते हैं कि अगला क्या पढ़ना है जादा ना सोचें कि कौन सी book आपको पढ़नी चाहिए क्योंकि आप घंटों reviews पढ़ने में बैट जाएंगे जो कि time wastage होगी किताबों के inventory रखना momentum को उपर रखता है आपके पास कभी भी ना पढ़ने का excuse ही नहीं होता हमेशा पढ़ते रहें author एक moto से जीते हैं जो कि हमेशा पढ़ते रहें वो हर रोज minimum में एक घंटा पढ़ते हैं और weekends और छुटियों पर और भी जादा अपने schedule और अपने life situation के round पढ़ने का try करें excuse ना बनाए जैसे आप बहुत ठके हुए हैं या बहुत busy हैं हमेशा पढ़ने का मतलब आप train में पढ़ सकते हैं खाते समय पढ़ सकते हैं डॉक्टर के office में पढ़ सकते हैं और सबसे ज़रूरी तब पढ़ते हैं जब बाकी लोग news देखकर time waste कर रहे हैं या उस facebook को 100 वी बार चेक कर रहे हैं अगर आप ऐसा करेंगे तो आप साल में 100 से ज़ादा books पढ़ पाएंगे चलिए इसका math देखते हैं ज़ादतर लोग एक घंडे में 50 pages पढ़ते हैं अगर आप एक हफते में 10 घंटे पढ़ेंगे तो आप एक साल में 26,000 pages पढ़ लेंगे अगर एक book में average 200 pages हैं तो आप एक साल में 104 books पढ़ लेंगे अगर आप दो हफते का break भी लेते हैं तो भी आप एक साल में कम से कम 100 books तो पढ़ ही लेंगे या आपके time के investment पर अच्छा return है सिर्फ relevant books ही पढ़े सारी books सबके लिए नहीं है एक book bestseller हो सकती है लेकिन शायद वो भी आपके लिए सही ना हो अगर आप pages को flip नहीं कर सकते या हमेशा सोचते हैं कि आपको कितने pages और पढ़ने हैं तो उस book को रख दे क्योंकि वो आपके लिए नहीं है वही books पढ़े जो कि आपके profession या hobby से related हो उन लोगों की books पढ़े जेने आप admire करते हैं एक साथ कई books पढ़े reading के कोई rules नहीं है तो आप जो भी चाहें कर सकते हैं कभी-कभी author एक साथ 5 books पढ़ रहे होते थे वो एक book के 50 पिजे सुबह पढ़ते हैं और दोबैर में कोई और book पढ़ते हैं वो इस तरीके से पढ़ना पसंद करते हैं अगर आप कुछ ऐसा read कर रहे हैं जो की complicated है तो आप कुछ ऐसा पढ़ना चाहेंगे जो कि शाम के लिए आसान हो author सोने से पहले biographies पढ़ना पसंद करते हैं क्योंकि वो story जैसी होती है वो bed में रहकर कोई investing की book नहीं पढ़ रहे होते हैं क्योंकि अगर वो ऐसा करेंगे तो वो 3 बज़े तक जागे रहेंगे क्योंकि उनका दिमाग नई चीजों से भरा होगा knowledge को retain करे knowledge तब ही अच्छी है जब आप उसका use करे knowledge को retain करने के लिए आपको एक system चाहिए होता है जो कि ऐसा कर सके जब आप एक book को पढ़ रहे होते हैं तो margins पर note बनाने के लिए एक pen का use करें और ज़रूरी text को highlight करें अगर पढ़ते time आपको कुछ ऐसा मिल जाता है जो कि बहुत ज़रूरी है तो page के top और bottom corner को fold कर दे जब आप book को खद्म कर ले तो उन fold किये गए pages को फिर से पड़े उन quotes को copy करे जो आप अपने जिन्दगी में apply करना चाते हैं तो दोस्तो इस book से हमने सीखा हम चीजों को क्यों टालते हैं और हम इसे कैसे दूर कर सकते हैं स्ट्रेस में जाए बिना अपनी productivity को कैसे बढ़ाएं और अपने जीवन में जादा meaningful चीज़े कैसे पाएं ताकि आप इसे जादा enjoy कर सकी हमने ये भी सिखा procrastination को कैसे beat किया जाए unproductive लोगों की क्या अदते होती हैं अपना focus कैसे बढ़ाएं कौन सी जीज़े आपको ज़्यादा productive बनाती हैं और आप एक साल में